Hello friend, welcome to export import learning channel. आज के सेशन में हम एक इंपोर्ट शिपमेंट के थ्रू एक इंसिडेंस हुआ था, उसके थ्रू हम जानेंगे कि जब हम कस्टम में बिल ऑफ एंट्री फाइल करते समय करेंसी गलत चूज़ कर देते हैं तो उसके क्या इम्पैक्ट आते हैं, उससे क्या-क्या परेशानियाँ आ सकती हैं, ठीक है, वो हम समझेंगे इस सेशन के थ्रू। तो हुआ क्या था, एक शिपमेंट हमारी यूएस से आने वाली थी जिसकी करेंसी डेफिनेटली यूएस में थी। ओके, हमारे शिपर ने गुड्स डिस्पैच कर दिए थे। ओके, और जैसे ही गुड्स डिस्पैच हुए थे उसने अपने डॉक्यूमेंट बैंक में लगा दिए थे वहाँ पे, और जो सॉफ्ट कॉपी थी वो हमें ईमेल कर दी थी। हमने क्या किया, सॉफ्ट कॉपी आते ही अपने सीएचए को बोला कि इसकी बिल ऑफ एंट्री फाइल करवाए। ओके, और जो इंपोर्ट की प्रिपरेशन करे, ये शिपमेंट आने वाली है, ठीक है, एज़ पर ईटीए। ठीक है, तो शिपमेंट आ गई थी हमारी और चेकलिस्ट फाइल हुई। हमारे सीएचए ने क्या किया कि जो करेंसी थी वो यूरो कर दी वहाँ पे, ठीक है, यूएसडी की जगह यूरो कर दी। एग्जांपल ही समझे इसको, ठीक है। तो हुआ क्या, अब चेकलिस्ट तो फाइल हो गई वहाँ पे, चेकलिस्ट फाइल हुई, उसने हमें अप्रूवल के भी लिए भी दी और हमने भी अप्रूव कर दिया रॉन्ग करेंसी पे। तो हुआ क्या, अब उसकी ड्यूटी की कैलकुलेशन होके आ गई हमारे पास। हमने ड्यूटी कैलकुलेट की तो duty as per H S code तो ठीक थी, बट जो इम्पेक्ट आया था करेंसी एक्सचेंज का, जैसे यूरो का एक्सचेंज रेट अलग होता है और आपका यूएसडी का एक्सचेंज रेट अलग होता है, तो उसका जो इम्पेक्ट आया था उससे फ़र्क पड़ा। तो हुआ क्या था, जो ड्यूटी हमें उस टाइम जो फाइल की वो कम ड्यूटी थी, ओके, और बिल ऑफ एंट्री आ गई, हमने क्या किया, अपने फिनांस से वो ड्यूटी पे करवा दी, ठीक है। अब हमें चेकलिस्ट फाइल होने के बाद पता पड़ा कि जो करेंसी थी वो गलत चूज़ हो गई। अब हमने सबसे पहले सीएचए को बोला कि इसको चेंज कराइए। सीएचए ने चेंज कराई, उसमें कम से कम 10 से 12 दिन लग गए। और हमने इधर जो ड्यूटी की कैलकुलेशन हुई थी रॉन्ग करेंसी पे, वो पे कर दी, ठीक है। तो वो, वो पे करने के बाद वो हमने इसलिए पे की, अगर हम उसको उस टाइम पे नहीं करते तो उस पर इंटरेस्ट लगता जाता। आपको पता होगा कि आपका इंटरेस्ट लगता है इस पर फिफ्टीन परसेंट पर एनुअल एनुअल, ठीक है। तो वो इंटरेस्ट लगता है। तो हमने उस टाइम ड्यूटी पे कर दी थी। और फाइनली हमारे सी एच ए ने क्या किया, चेकलिस्ट को करेक्ट करेंसी पे पे किया। ओके, करेक्ट करेंसी चूज़ करके बिल ऑफ एंट्री फाइल की और उसने बिल ऑफ एंट्री भेजी। हमने देखा ठीक है, अब ओके है सब कुछ। अब क्या हुआ, उसकी वैल्यू बढ़ गई, क्योंकि करेंसी एक्सचेंज होती है तो वैल्यू बढ़ जाती है ड्यूटी की, कभी घट भी जाती है, लेकिन इस केस में हमारी वैल्यू बढ़ गई थी। तो आप अगर इस स्क्रीन पे भी देखोगे ना, तो यहाँ पे मैं आपको दिखा सकता हूँ कि ये पहले जो हमने ड्यूटी पे की थी वो नीचे वाली है, जो पैड लिखा हमने यहाँ पे three lakh forty four thousand one hundred thirty six, ये हमने पहले पे की थी रॉन्ग करेंसी पे। अब नई बिल ऑफ एंट्री फाइल हुई तो जो वैल्यू इंक्रीज हुई वो डिफरेंस यहाँ पे आ रहा है double six one two seven, ये आपकी custom duty है, ये डिफरेंस है, इसको हम घटा घटा लेते हैं जो पे कर दिए है तो ये बचता है। तो ये यहाँ पे कस्टम पे ऑटोमेटिकली कैलकुलेट होकर जो डिफरेंस वैल्यू शो हो रही है। इसके अलावा फाइन भी लगा इस पर वन थाउजेंड का, और टोटल ये बन गई आपकी sixty seven one two seven, ये आपकी नीड टू पे जो ड्यूटी बन गई वो पे करने वाली है। तो हमने अपने फिनांस को बताया कि आपको सिर्फ ये ड्यूटी पे करनी है जो कि ये शो हो रही है, मैंने एक उनको एग्जांपल के समझा के बता दिया। ओके, बट बिल ऑफ एंट्री में क्या हो रहा था, टोटल वैल्यू शो हो रही थी। तो इस कन्फ्यूज़न को आ, कि कहीं डबल पेमेंट ना हो जाए, एक्स्ट्रा पेमेंट ना हो जाए, कि टोटल ड्यूटी दोबारा पे ना हो जाए, इसलिए हमने उनको समझाया कि सिर्फ ये ये वैल्यू आपकी जो डिफरेंस वैल्यू है वही पे करना है। और हमने उनको रीज़न भी एक्सप्लेन किया कि ये जो ड्यूटी थी हमने रॉन्ग करेंसी फाइल की थी हमने, और उस टाइम तो पे कर दी थी ताकि इस पर इंटरेस्ट ना लगे। ओके, अब ये फाइनली दस बारह दिन में चेंज होके आ गई है, तो इसके थ्रू हम ये हमें पेमेंट करनी है। तो यहाँ पे समझने की चीज़ ये है कि जब भी हम कोई बिल ऑफ एंट्री की जो चेकलिस्ट आएगी उसको अप्रूव करते हैं तो हर चीज़ हमें ध्यान से चेक करना है कि कहीं गड़बड़ ना हो जाए। ठीक है, सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़ें जो होती है, आपका शिपर का और कंसाइनी का एड्रेस चेक करना है, एडी कोड चेक करना है, जो बेसिक चीज़ें हैं, करेंसी चेक करना है और करेंसी एक्सचेंज चेक करना है। ठीक है, आ, और इसके अलावा आइटम डिस्क्रिप्शन चेक करना है। ठीक है, port of loading, port of discharge, ये भी चीज़ें होती हैं इंपॉर्टेंट। तो मोस्टली जो चीज़ें आपकी एडी कोड और ये हमें प्रॉपरली चेक करना है ताकि कोई प्रॉब्लम ना आए। ठीक है, इसका एक मैंने अलग से वीडियो भी बना रखा है कि इंपोर्ट की चेकलिस्ट कैसे चेक करते हैं, तो उसको भी आप इस प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं, उससे आपको ज़्यादा क्लियर होगा। तो गाइस आज के सेशन का यही इम्पोर्टेंस था कि अगर करेंसी चेंज हो जाती है तो क्या इम्पेक्ट आते हैं। तो इम्पेक्ट यही आएंगे कि आपकी ड्यूटी डिफरेंस हो जाएगी। हालांकि आपकी जिसने भी चेकलिस्ट अप्रूव की उसकी क्लास तो लगेगी ही, इसके अलावा जो इम्पैक्ट होंगे उससे सी एच ए हैंडल करेगा, क्योंकि हमारा रिप्रेजेंटेटिव कस्टम पे सी एच ए होता है, तो उसी को फिर ये मेटल संभालना पड़ता है। ठीक है, सो गाइस चेकलिस्ट को अप्रूव करते समय हमें इन चीज़ों का ध्यान रखना है। आज के सेशन में इतना ही, और भी हम इस प्रकार की वीडियो आपको एग्जाम्पल के थ्रू समझाएंगे। आप बने रहिए हमारे चैनल के साथ। Thank you for watching this session. Have a nice day.